हेलो स्टुडेंट्स वेलकम टू कॉम्टिशन कम्मूनिटी, कॉम्टिशन कम्मूनिटी में आपका स्वागत है, आसा करता हूँ आपकी तैयारी परिक्षाओं की अच्छी चल रहे होगी, और आगे जो होस्टल वॉर्डन के एक्जाम्स आने वाले हैं, उसकी भी तैयारी आ कर रहे हैं, उसी करम में आज जो हम कोश्चन देखने वाले हैं, वह है फ्रेक्षन का, और फ्रेक्षन का जो कोश्चन हम देखने वाले हैं, बहुत बार वे आपने डिफरेंट डिफरेंट एक्जाम में पूछा गया है, और इसका जो आज मैं टेक्निक बताने वाला हूँ या जो concept बताने वाला हूँ उसको अगर आप सीख जाते हैं तो बहुत आसानी से आप question हल कर सकते हैं चलिए रेखते हैं कैसे questions आज हम देखने वाले हैं तो आज हम जो question देखने वाले हैं इस प्रकार के ladder वाले यानि की question को अराम से solve कर पाएंगे ठीक है सबसे पहले हम देखते हैं कि ऐसे प्रश्णों के लिए ऐसे प्रश्णों को आप कैसे हल करेंगे ठीक है देखें चलिए पहले अगर हम बात करें बिल्कुल basic से basic से अगर हम बात करें इस question को आपको कैसे solve करना है आपके पास question है 1 plus 2 by 5 यह आपके पास question है अगर basic तरीकी से हम बात करें तो सबसे पहला काम हमको करना होता है ऐसे questions में कि सबसे पहले आप 1 plus 2 by 5 को हल करें 1 plus 2 by 5 को जब आप हल करेंगे तो आपको कितना मिलेगा इसके बात अगर हम इससे आगे बढ़ाएं तो हमारे पास कितना है 1 plus 1 plus 1 upon 7 by 5 अब इसे हम जब solve करेंगे तो कितना हो जाएगा आपके पास 1 plus 5 by 7 इसे अब फिर से आप solve करेंगे 1 plus 5 by 7 तो आपको मिलेगा 1 plus 1 upon 12 upon 7 ठीक है फिर इसे आप solve करेंगे तो कितना मिल जाएगा आपको 1 plus 7 upon 12 बराबर यह हो जाएगा आपके पास 12 साथ 19 बटा 12 clear है क्या यह है आपका basic method जिसमें कहीं न कहीं आपको एक एक step एक एक करके आपको यह ladder को cd को solve करना है cd नुमाकरिती में जो fraction है उसे solve करते हुए आपको बढ़ना है ठीक है यह है आपका basic concept ऐसे question को solve करने का यदि आपको इसके अलावा जो दूसरा method मैं जो बताने वाला हूँ उससे solve करना है तो उससे ध्यान से देखिए और बिल्कु आपके पास इसी question को अगर मैं बात करूँ इसी question को हम लें तो हमारे पास question था 1 plus 1 upon 1 plus 1 upon 2 upon 5 ठीक है यही question हमारे पास दिया गया था इसी question को हम हल करने वाले हैं इसी question का तरीगा और concept में बताने वाला हूँ देखिए आपके पास कभी भी इस प्रकार का question अगर आपके पास दिया रहेगा, तो आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको फोकस करना है, यहाँ पर जो लाश्ट में फ्रेक्शन जो दिया रहेगा, उसका, ठीक है, लाश्ट में आपके पास 2 एक निमेरेटर है, और एक डिनॉमेरेटर आपको दिया है, जिसमें यह अंस हो गया और यह हर हो गया, सबसे पहला काम आपको क्या करना है, अंस और हर को जैसा का जैसा दिया है, तो अपन फाइब को लिख लेना है, क्या क्या मैंने, अंस और हर को बस आपको टू और फाइब को लिख लेना है, अगला काम आपको ये करना है कि कितने बार 1 है तो आप देखिए 1,2,3 बार यहाँ पर 1 आपको continue दिया गया है याने कितने बार यह आपर सिव्धी रुमाकृति बरी हुगी है तो कितने बार 3 बार है तो आप क्या करेंगे यहाँ पर, तीन खाली स्थान इस प्रकार से छोड़ देंगे, क्या करेंगे, तीन खाली स्थान इस प्रकार से छोड़ देंगे, नैश्ट आपको करना है यहाँ पर, यहाँ पर देखिए, जब आपके पास 2 प्लस 5 दिया हुआ है, तो आपको अगला का यह करना है कि इस 5 में इस 2 को जोड़ देना है तो पहला काम आपको क्या करना है 2 प्लस 5 करना है तो 2 प्लस 5 कितना आ जाएगा 7 यह हो गया आपका पहला blank का number कितना हो जाएगा 7 ठीक अगला काम आपको क्या करना है 7 प्लस 5 करना है तो क्या करेंगे आफ 5 plus यहाँ पर 7. कितना आ जाएगे यहाँ पर 12. तो अगले blanks में अगला खाली स्थान में कितना आ जाएगा आपके पास 12 आ जाएगा. फिर आपको क्या करना है फिर इस 12 को इस 7 मे फिर add करना है तो आप किया लिखेंगे 7 plus 12, कितना आगे आपके पास 19, और यहाँ पर last जो आपका blank था, उसको हमने fill up कर लिया, clear है अब आपका answer बिल्कुल आ चुका है आपको करना क्या है, last काम आपके पास, जो आपके पास last number जो दिया गया था और इसके पहले का जो number था उसे आप भी न मिले कि लेंगे 19 को आपको answer में रखना है और हर में 12 को लिखना है और यहीं 19 बटा 12 क्या हो जाएगा आपके लिए answer हो जाएगा clear है क्या, बहुत ही आसान तरीका बहुत ही easy technique है ऐसे question को solve करने का अभी आपको मैं just 3, 4, 5, 6 question ऐसे जरू करवाँगा जिससे आप इस पर बिल्कुल command बना सके और कैसा भी question आए ladder वाले method का आप आसानी से बना सकते है चलिए, अगला question देख लिए यहाँ पर अगला question क्या है हमारे पास तो अगला question हमारे पास 1 प्लस 1 अपान 3 अपान 4 3 बटा 4 clear, कुछ ऐसा question आपके पास दिया हुआ है just मैंने आपको जो विधी सिखाई या जो method सिखाया उथी method को आपको क्या करना है अपनाना है और उसी method से आपको solve करना है देखे, सबसे पहला काम आपको मैंने बता है कि यहाँ पर जो numerator है, denominator है उसको आपको लिख लेना है तो आपके पास क्या है, 3 बटा 4 तो आप क्या लिखेंगे, 3 और 4 लिख लिए ठीक, 3 और 4 लिख लिए उसके पास आपको चेक करना है यहाँ पर कितने बार आपके पास 1 है तो 1, 2 और 3 जितने बार 1 होगा उतने बार क्या कर लेंगे खाली इस्थान आप ले लेंगे यहाँ पर हमने क्या ले लिया खाली इस्थान ले लिया अब आपका target क्या है यहाँ पर जो blank है इसे आपको fill up करते चलना है अब fill up कैसे होगा देखिए सबसे पहला काम आपको 4 में 3 को जोड़ लेना है तो 3 प्लस 4 कितना आजाएगा आपके पास 7 आजाएगा तो पहला नमबर आपको मिल गया 7 इसके बाद 7 और 4 को जोड़ लेंगे तो कितना हो जाएगा 7 और 4 को हम जब जोड़े तो हमें कितना मिल गया 11 तो अगला नमबर क्या हो गया 11 डन और लाश्ट जब ब्लैंक की बात करें तो फिर से आप वैसे ही आड़ करेंगे 7 प्लस क्या कर देंगे 11 कर देंगे उस 7 प्लस 11 कितना मिल जाएगा 18 और लाश्ट नमबर आपको क्या मिल गया 18 18 डन यहादक चीज़े ठीक अब आपको फाइनल आंसर जो लिखना है वो क्या लिखेंगे जैसे मैंने बताया लाश्ट नमबर को आपको उपर रखना है अंस में रखना है और उसके पहले नमबर को उसके बाद रखना है मतना भार में रखना है तो 18 by 11, 18 by 11 क्या हो जाएगा इस प्रश्ण का आंसर हो जाएगा तो आपने बिल्कुल देगा कैसे आसानी इसे बिल्कुल एक ही लाइन में आप यहाँ पर सिंपल जोड़ते चले और जोड़ने के बाद आपको आंसर मिले कितना 18 by 11 किसी भी प्रगार का अगर डाउट है तो बिल्कुल कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं उसके आंसर आपको दिये जाएगे साथी साथ आप हमारे साथ अगर यूट्यूब चैनल में जुड़े हुए तो जरू लाइक एन सबस्क्राइब जरू कर लिजे अब आपको इसके पीडिया भी जो है आपको कमेंट सेक्शन में प्रवाइड किये जाएंगे साथी साथ अगर किसी मैक से में कहीं पर भी प्रशन में आपको डाउट होता है तो आप डारेक्ट मुझस से connect हो सकते हैं जिसके number आपको comment section में दे दी जाएंगे ठीक चलिए अगला question देखते हैं हमारे पस तो अगला question है हमारे पस जैसा ladder screen वाला जो question है वैसा ही question हमारे पस है और इस question को हम कैसे solve करेंगे मेरे साथ आप बिल्कुल try कीजिए एक बार है ना try कीजिए क्योंकि आप को practice जादा करना है ठीक है यहाँ पर इस technique को बार बार जितने बार आप practice करेंगे उतना जादा आप exam में यहाँ पर confident रहेंगे ठीक है चलिए तो यहाँ पर one plus दिया हुआ है one plus one plus one upon four upon five ठीक है clear है ठीक ऐसा कुछ questions आपके पास यहाँ पर दिया हुआ है देखे बिल्कुल आसान तरीके से बिल्कुल easy methods of within minute आपके questions all हो जाता है और technique मैंने बताया है करना क्या है सबसे पहले आप last fraction की तरह बढ़ेंगे last fraction में हम पर numerator में क्या है 4 है और denominator में क्या है 5 है तो आप सबसे पहले लिख लीजे यहाँ पर 4 और उसके बाद लिख लीजे क्या 5 लिख लीजे इसके पाद यहाँ पर चेक कीजिए कितने बाहर बन है तो 1, 2, 3, 4 4 और 1 है याने कि उतने बाहर क्या करने है आपको blank छोड़ देना है यहाँ पर 1, 2, 3, 4 blank हम छोड़ देंगे ठीक है यहाँ पर blank छोड़ लेंगे इसको question थोड़ा यहाँ लिखते हैं ठीक, चलिए अब देखिए सबसे पहला काम जैसे मैंने बताए 4 और 5 को आपने लिख लिया अब क्योंकि यहाँ पर plus का sign है इसलिए आप क्या करेंगे इसे plus करदेंगे तो 4 प्लस 5 करेंगे क्या मिलेगा आपको 9 और पहले blank में क्या जाएगा 9 को फिर 5 से चोड़ेंगे 9 प्लस 5 कितना हो जाएगा 14 और 14 हो गया अगला answer हो गया इसके पाद आपको अगला क्या करना है यहाँ पर 9 प्लस 14 और 9 प्लस 14 कितना हो जाएगा आपके पास यहाँ पर 23 ठीक है 9 प्लस 14 कितना हो जाएगा 23 और 23 हो जाएगा अगला number देल लास्ट आपको करना है यहाँ पर 14 प्लस 23 और 14 प्रेस 23 का नबर कितना मिल जाएगा आपको 37 और 3 तो यहाँ पर आपको मिल गए लाश्ट नमबर 37 अब आपका यह लाइन जैसे ही complete होता है आपको answer मिल चुका है और answer यहाँ पर हो जाएगा जो आपका लाश्ट नमबर है उसको हमको लिखना है answer में और जो उसके पहले का जो नमबर है उसे आपको हर में लिख लेना है याने 37 बटा 23 और यही आपके लिए क्या हो जाएगा यहाँ पर final answer इसका हो जाएगा clear है ठीक एक question और हम लोग इसका ऐसा ही देखने वाले हैं जो 1 प्लस 4 5 अपान 6 clear है ठीक अब देखें जैसे कि मैंने बताया आपको बार बार चीज़े हम पर बता रहा हूं उसको ध्यान समझते चलिए और 37 अब मेरे साथ अव्याज भी आप करते चलें ठीक है सबसे पहला काम आपको ध्यान दे रहे हैं numerator में क्या है और denominator में क्या है और आपको वैसा का वैसा है लिख लिएना है 5 को पहले लिख लिए हम और उसके बाद denominator में जो 6 है उसे हम लिख लिए clear है ठीक इसके बाद आप इस 1 को count कर लिए कितना है 1 2 3 4 जितना 1 उतना blank आप छोड़ दीजे तो उतना blank हम यहाँ पर छोड़ दें 1 2 3 4 4 blank हम क्या कर देंगे छोड़ देंगे और इनी 4 blank को भरने का हमारा target है चलिए अब इसे fill up करते हैं तो fill up करने के लिए जैसे मने बता है कि यहाँ पर sign क्या है सभी plus के हैं तो simple हम क्या करेंगे plus करेंगे अब plus करने के लिए जैसे मने बताया कि आप जैसा से number दिया है वैसे जोड़ते चले तो 6 5 कितना हो जाएगा यहाँ पर 11 हो जाएगा उसके बाद 11 को हम 6 में जोड़ेंगे कितना हो जाएगा 11 plus 6 11 plus 6 कितना हो जाएगा आपके पास 17 तो अगला number कितना हो गया आपके पास 17 फिर आप लिखेंगे 11 plus कितना 17 11 plus 17 करेंगे कितना हो जाएगा 7 1 8 और यह 2 28 तो अगला number आपके पास हो जाएगा 28 देन लास्ट आपको करना है यहाँ पर क्या 17 plus 28 और इसे जब हम जोड़ेंगे तो यहाँ पर आपको कितना मिल जाएगा 8 7 15 1 और यह मिल गया 4 45 45 ठीक है अब यहाँ पर देखेंगे आपके पास last number क्या है 45 और उसके पहले वान number क्या है 28 और वही आपका answer हो जाएगा और आप बोलेंगे 45 निमेरेटर में रहेगा अंस में रहेगा denominator में और 45 बटा 28 आपके लिए यहाँ पर क्या हो गया answer बिल्कुल easy तरीके से within second अगर आप इस टेक्निक को अपनाते हैं तो ऐसे letter वाले कोई भी question आए कैसे भी question आए आप आसानी से इसे बना सकते हैं किसी प्रकार का पहले ही बताया है कि व्यापम में जितने भी आई हुए प्रशन है उसके concept के साथ उसके trick भी आपको यहाँ पर करवा जा रहे हैं चलिए देखें अगला question है हमारे पास जिसमें minus दिया हुआ है सभी question में क्या है यहाँ पर minus लिखा हुआ है आपके पास प्रशन है 1 minus 4 upon 5 ठीक है 4 upon 5 Done question को बिल्कुल ध्यान से देखें यहाँ पर आपको सभी के सभी साइन है जितने भी निसान दिये हुए है यहाँ पर जो साइन दिया हुआ है यह negative है पिछले question में जो दिया हुआ था सभी जगह क्या था आपका plus था इस बार क्या है minus है देखे question में कोई technique में कोई बदलाव नहीं है बस minus के कारण एक बदलाव होने वाला है उसे आप ध्यान से देखते चलिए तो जैसे मैंने बताया कि आपको question को जैसा दिया है वैसे लिख लेना है मैंने आपको बताया था सबसे पहले numerator आप लिखेंगे और उसके पाद denominator को लिख लेंगे अंस को पहले लिखना है उसके बाद हर को लिखना है तो अंस को हम पहले लिखेंगे तो कितना हो जाएगा 4 और उसके बाद लिखेंगे हम क्या 5 clear है 4 और 5 को जैसा का जैसा दिया है वैसका वैसा लिख लेना है उसके बाद आप पाउंग करेंगे कितना 1 है 1, 2, 3, 4 जितना 1 है उतना क्या कर लेंगे उतना खाली स्थान यहाँ पर छोड़ देंगे 1, 2, 3, 4 खाली स्थान इतना blank हमने क्या कर लिए है यहाँ पर छोड़ दिया अब इस blank को fill up करने का काम है देखे मैंने बताया कि यहाँ पर क्या हो रहा minus हो रहा minus का sign यहाँ पर use होने वाला है मतलब यहाँ पर हमको क्या करना है minus करना है यहाँ पर भी minus होगा यहाँ पर भी minus और यहाँ पर भी minus ठेक है, minus करते हो आपको बढ़ने है, तो पहला step क्या होगा है, आपर देखिए जहां से, तो पहला काम आपको करना है, 5-4, 5-4 करेंगे कितना जाएगा एक, और यह पहला number आपको मिल गया, क्या है, यहाँ पर 1, ठेक, अगला काम फिर से क्या करना है, आपको minus करना है, यहाँ 4 लिख लेंगे, दन यहादक, फिर अगला काम आप क्या करेंगे, minus 4, minus 1, और minus 4, minus 1 कितना हो जाएगा, आपके पास, minus 5, ठेक, तो यह अगले blank को हमने लिख लिए, क्या, minus 5, अब लास्ट वाले blank को ध्यान से देखिएगा, और ध्यान से भरिएगा, ठेक है, डायट यहाँ पर 5, minus 4 नहीं करना है, आप लिखेंगे क्या, minus 5, minus 5, minus, minus 4, ठीक है, अब जब इसे solve करेंगे, तो कितना मिलेगा, minus 5, plus 4, और यहाँ पर आपको मिलेगा, minus 1, और यहाँ final answer मिल जाएगा, आपको, minus 1 मिल जाएगा, clear है क्या, कैसे हमने, क्या चीज़े की, बिल्कुल ध्यान से समझते चली, एक-एक करके, एक-एक step यहाँ पर बताएगे, वैसे ही आपको solve करते चल रहे हैं, अब देखें, फिर से सारे के सारे, आपके खालिस्तान, या जितने भी blank थे, 4 blank हमने भड़ दी, अब इसके बाद जैसे मैं बताए, last वाला number answer में, और उसके बाद वाला हर मे आपका answer हो जाएगा, क्योंकि यह minus minus क्या हो गया, plus और आपका answer क्या हो गया, one upon five हो गया, देखे जहाँ जहाँ माइनस है वहाँ पर माइनस करना है पहला स्ट्रेप आपको क्या होगा माइनस हो यहाँ से पता चला अगले में भी माइनस अगले में माइनस हो उसके बाद भी आपको माइनस करना है अगला प्रस्चन भी माइनस वाला ही है, बिल्कुल ध्यान से देखेए, ठीक है, इतना question का आपको आपको यहां पर जो practice करवाय जा रहा है, multiple ऐसे question करवाय जाएंगे, ताकि आपको यहां से इस class के बाद, इस class के बाद बस आपको revision करने की जरुवत पड़ेगी, ठीक है, यह यहां पर एक एक जो चीजे बताई जा रही हैं, बिल्कुल एक्जाम में आई हुए, बार-बार आम आपको बता रहा हूँ, जो भी आप होस्टल वार्डन या व्यापम की किसी भी एक्जाम की त्यारी कर रहे हो, जहां पर मैक्स के कोश्चा ना निवाले हैं, इसके अलावा आप SSE दे रहे हों, रेल्वे दे रहे हों, वहां पर भी यह बहुत ज़्यादा है, वहां पर भी ऐसे प्रशन पूछे जाते हैं, और आपके पास वहां पर समय की सबस्यादा कमी होती है, चाहे आप किसी भी एक्जाम में देते जाए, क्योंकि आप देख रहे हैं कि क hältे हैं, तो यहां पर आपके पास इस प्रकार से कोश्यन दिया है, वाले एक फ्रेक्षिन वाले आपको कोश्यन दिये गए ठिक, ध्यान से देखे, ऐसे प्रश्न को आप कैसे हल करेंगे, पहला काम जैसे मैं ने बता काया है कि आपके पास न्यूमिनेटर और तो आप यहाँ पर क्या करें गे, यहाँ पर 1 और 5 जैसे के जैसे दिया हुआ है, वैस कब वैसा आपको क्या कर लेना है? लीक लेना है. ठीक, उसके बाद चेक कीजिए कितने बारवन है? 1, 2, 3, 4, 4 बारवन है मतलब की क्या करें गे, आप यहाँ पर 4 बल ब्लैंक छोड़दे एक, दो, तीन, चार चार blank, चार खाली स्थान आप क्या कर देंगे यहाँ पर छोड़ देंगे नेट्ट काम आपको क्या करना है यहाँ पर जैसे कि आपको यहाँ नंबर दिये गया है उसको आपको चेक करते हुग यह देखना है कि यहाँ पर minus हुए कि plus हुए तो सभी जगा चार जगा minus है याने पहला भी minus होना है second भी minus करेंगे आप यहाँ पर minus होना है ठीक है यहाँ पर negative का sign दियेगा positive का sign कहीं पर भी नहीं ठीक अब देखें सबसे पहला काम आप क्या करेंगे 5 minus 1 करेंगे 5 minus 1 करेंगे क्यों कि minus का sign है और answer आजाए कि कितना 4 और इस 4 को क्या लिख लेंगे आप पहले खाली स्थान में लिख लेंगे done इसके पाद अगला काम आप क्या करेंगे हाँ पर 4 minus 5 4 minus 5 4 में 5 को भटाएंगे कितना भी गएगा देखें यहाँ पर minus sign बढ़ा है इसलिए क्या जाएगा आपका minus 1 आजाएगा यहाँ पर क्या लिख लेंगे minus 1 लिख लेंगे done है बिल्कुल ध्यान समझते चलिए ठीक अगला काम आपको क्या करने देखे minus 1 और 4 को क्या करेंगे minus करेंगे तो इस बार आपको मिलने वाला है क्या minus 5 मिलने वाला है और यहाँ पर लिख लेंगे क्या minus 5 लिख लेंगे done ठीक अगला आपको step करना है यहाँ पर minus 5 और minus क्योंकि यहाँ पर देखे minus 1 है इसलिए आप क्या करेंगे minus 1 यहाँ पर लिख देंगे minus 5 plus 1 बराबर आपको मिलेगा minus 4 clear तो यहाँ last black में कितना आ जाएगा minus 4 आ जाएगा और आपका final जो answer बनेगा तो मैंने जिसे बताया था last number आपको numerator में और उसके बाहद आदा denominator में इसे answer में और इसे हो जाएगे plus हो जाएगे और आपको final answer मिलेगा 4 by 5 4 by 5 4 बटा 5 इसका answer आपको मिल जाएगा clear है समझ में आया आपको कैसे minus वाले question को solve करना है कैसे plus वाले question को solve करना है technique बिल्कुल तरीका वही चल रहा है बस plus और minus के कारण यहाँ पर थोड़ा सा बदा हुआ है ठीक अगला एक और बहुत ही बहतरीन question जिसमें अब plus और minus दोनों एक साथ जबाएंगे तब वैसे question को आप कैसे solve करेंगे उसे देखते हैं चलिए इस question को देखे जहाँ पर आपके पास plus और minus दोनों दिया हुआ है ठीक इस question को देख लेते हैं कैसे ऐसे question को आप solve करेंगे ठीक देखे यहाँ पर number दिया गए आपके पास one plus फिर आपके पास one minus है फिर आपके पास one plus है फिर one minus है two by three यह last number आपको दिया हुआ ठीक last number सबसे important target आपके लिए होता है solve करने के लिए solve आपका वहीं से यह आपको करना है देखे ध्यान से चलिए अगर हम बात करें तो जैसे मैंने बताया कि two upon through में numerator को पहले लिखना है denominator को बात में लिखना है तो हम लिख लेते हैं यहाँ पर two और उसके बाद लिख लेते हैं क्या three ठीक है two और three लिख लिख लिए जैसे का जैसे दिया है वैसी वैसी लिख लिख लिए उसके बाद आप चेक किजिए कितने बार one है तो एक, दो, तीन, चार चार बार यहाँ पर one है मत्दब क्या आप क्या करेंगे एक, दो, तीन, चार चार ब्लैंक आप इस प्रकार से छोड़ देंगे ठीक है, और चार ब्लैंक को ही हमको क्या करना है, field करना है दन यहाँ तक, चलिए अब, आपको plus करना है minus करना है, वो कैसे पताश चलेगा आप देखें, दियान से सबसे पहला काम आपको क्या दिया है, minus का पहला sign क्या है, आपका minus का तो minus करेंगे, उसके पाद अगला क्या दिया है, sign यहाँ पर plus का then आपको उसके बाद क्या दिया है, sign यहाँ पर minus का, और last आपको क्या करना है last step में क्या करना है, plus कर देना clear है क्या, minus माइनस प्लस माइनस प्लस ठीक तो जैसे मैंने कहा कि सबसे पहला काम आपको करना है क्या माइनस तो आप क्या करेंगे 3 माइनस 2 करेंगे और 3 माइनस 2 करने पर कितना बिलेगा 1 बिलेगा और इस 1 को आप क्या करेंगे यहां लिख लेंगे clear है क्या पहला काम आप क्या किए 3-2 के क्योंकि minus का sign है 1 आ गया अब अगला काम देखिए आपर यह 1 है और यह 3 है इसमें क्या करना है तो यहां अगले वाले box में अगले वाले खाली स्थान में दिखे क्या करना है आपको प्लस करना है तो आप करेंगे क्या 1 प्लस 3 और 1 प्लस 3 बराबर आपको क्या मिल जाएगा 4 done 1 प्लस 3 बराबर कितना मिल गया 4 और 4 को हम अगले blank पे लिख लेंगे clear फिर आप अगले blank का जो sign है उसे देखिए क्या करना है आपको minus करना है तो minus किसको करेंगे 4 minus हम क्या करदेंगे 1 करदेंगे और हमें क्या मिल जाएगा फिर से यहाँ पर एग लगख number 3 मिल गया और 3 को हम यहाँ पर क्या कर लेंगे लिख लेंगे अब last क्या करना है आपको last sign यहाँ से पता चल रहा है जिसमें बताया जा रहा है कि यहां पर प्लस करना है और प्लस किसको किसको करेंगे तो आप प्लस करेंगे किसमें तीन प्लस चार करेंगे और तीन प्लस चार करने पर कितना मिलेगा साथ और साथ को आप क्या करेंगे लाश्ट खाली स्थान में लिख लेंगे clear है क्या? बस आपका question solve हो चुका है और final जैसे मैंने answer आपको बताया कि last वाला जो आपका box में होता है उसे answer में लिखते हैं उसके पहले वाले box में जो होता है उसे हर में लिखते हैं तो आपका final answer हो जाएगा है आपर 7 बटा 3 7 बटा 3 आपका answer हो गया clear है? तो आपको कभी भी ऐसे plus minus वाले भी अगर question आते हैं तो बिल्गुल आसानी से आप उसे solve कर सकते हैं किसी प्रकार की आपको दिक्कत नहीं आई बस आपको sign जैसे सदिया है वैसे लिख लेना और उसी के according step अपनाना है आपको पहले minus से तो पहले minus फिर plus minus और plus आपको करते चलना है ठीक? आपका जो तरीका है उसमें कोई बतलाव नहीं आ रहा है ऐसे अगर आप इस technique से solve करते हैं मैंने आपको कहा कि within minute आप बिल्कुल ऐसे question को आसानी से बना सकते हैं किसी प्रगार की दिक्कत आपको नहीं होगी चली एक और question आपके पास plus minus वाली जिसमें mix से आपके sign दिये हुए हैं वैसे question को फिर हम solve करते हैं देखें 1 plus 1 minus 1 plus and 1 minus और final आपको दिया गया है 4 by 5 4 by 5 done sign को आपको ध्यान रखना है sign के according काम करना है और question बनाने की जो technique है हमारी उसमें किसी प्रकार का बदलाव यहां पर नहीं किया गया है देखे फिर से आपको numerator uns और हर को ध्यान देना है uns में आपका क्या है 4 तो 4 को सब से पहले लिख लिए और उसके बाद वाले हर को आप क्या कर लिए 5 में लिख लिए ठिक इसके बाद आप चेक कीजिए कितने सारे यहां पर 1 दिएगे 1,2,3,4 4 यहां पर आपके 1 है मतलब कि आपका करेंगे 1,2,3 और 4 blank 4 खाली स्थान आपको इस प्रकार से छोड़ देना है ठिक देखे नेश्ट काम आप देखें कि यहां पर साइन क्या है पहला पहला साइन आपके पास माइनस का ठिक माइनस के बाद आपके पास प्लस का साइन है फिर आपके पास माइनस का साइन है फिर आपके पास plus का sign है तो यहाँ पर minus पहले है उसके बाद plus करना है उसके बाद minus फिर plus आपको करते चलना है अब द्यान से देखे जैसे कि मैंने आपको बताया है यहाँ पर क्या दिया हुआ है 5 दिया हुआ है और अगला क्या दिया हुआ है तो 5-4 कितना हो जाएगा आपके पास यहाँ पर एक हो जाएगा पहला sign क्या था minus तो हम नहीं क्या किया 5-4 कर दिया और 5-4 क्या मिल गया आपको 1 मिल गया अगला sign क्या है आपके पास तो आप बुलिएंगे sir plus है तो हम क्या करेंगे 1 plus 5, 1 plus 5 बराबर कितना मिल जाएगा आपको 6 तो यहाँ पर लिख देंगे हम क्या 6 done है यहाँ तक ठेक नश हमारे पास क्या है यहाँ पर minus sign तो minus sign में क्या करेंगे हम 6 minus 1 6 minus 1 कितना मिल जाएगा आपको 5 तो अगला plan क्या हो जाएगा आपके पास यहाँ पर 5 हो जाएगा और last क्या होगा देखें वहाँ पर कौन साइन बचा हुआ है प्लस का साइन तो आप बोलेंगे sir हम last करेंगे यहाँ पर 5 प्लस 6 करेंगे और हमें क्या मिल जाएगा यहाँ पर 11 मिल जाएगा क्लियर है यहाँ तक 6 5 प्लाइ 11 ठीक और 11 को हम last blank में लिख देंगे then अब आपके पूरी line set हो गई है और आपको answer final लिखना है और answer क्या होगा आपके पास तो आप बोलेंगे sir numerator को हमको लिखना है 11 और denominator को लिखना है हमको 5 तो 11 बटा 5 आपको क्या हो जाएगा इस question का answer हो जाएगा clear है तो minus plus minus plus की situation में कोई भी कैसा भी question आए बिल्कुल आप sign को देखेंगे और sign के according क्या करेंगे solve करेंगे इसके अलावा किसी प्रकार का extra आपको logic नहीं लगाना है बिल्कुल आसानी से आप question को smoothly solve कर सकते हैं अब इस question को हम देखते हैं ऐसे question को आप कैसे solve करेंगे ऐसे question को जहां पर आपके पास one के इस्थान पर कोई number दिया गया हो जैसे कि यहांपर five दिया है यहांपर four दिया है, यहां पर three दिया है पहले के question जो देख रहेते हैं आप वहांपर उसमें क्या था? one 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 लिखा हुआ था इस बार question में five four और 3 दे दिये गए ठीक अब ऐसे question आएंगे तो आप कैसे बनाएंगे उससे देखे question को यहाँ पर लिग देता हूं मैं आपके लिए एक बार 5 plus 1 upon 4 plus 1 upon 3 plus 1 by 2 clear रहे बहुत आसानी से solve होगा यह question कोई नए technique नए logic यहाँ पर हम नहीं लगाने वाले हैं जैसे हम बनाते हैं हैं वैसे ही question को हम हल करेंगे देखें हम अब आप देखें पहला का हम की जैसे मैंने आपको बताया numerator और denominator को focus करना है यह numerator हो गया इसे हम जैसा का जैसा दिया हो गया है वैसा का वैसा लिख लेते हैं एक लिख लिए उसके बाद क्या लिख लिए दो लिख लिए अब आपको blank कितना छोड़ना है वन की हिसाप से नहीं अब यहाँ पर यह जो numbers हैं इसकी हिसाप से देखें एक दो तीन आपको कितने blank छोड़ने हैं यहाँ पर अगला काम देखें अब जब इस टाइप के question दिये हुए हैं तो देखें आप सबसे पहला number आपके पास क्या है यहाँ पर तीन है अगला number है चार और अगला number है पांच इस number को आप यहाँ पर लिख लिजे ठीक है जो जो number आपको दिये जो आपने नए number देखें है उसे आप यहाँ पर लिख लिजे पहले वाले blank के उपर लिख लिजे तीन अगले वाले blank के उपर लिख लिए चार और last blank के उपर आप क्या लिख लिजे पांच इस लिख लिख लिए ठीक है जो टेक्निक मैं बता रहा हूं बिल्कुल ध्यान समझते चलिए ऐसे question भी बहुत आसानी से solve हो जाते हैं देखें सबसे पहला काम आपको क्या करना है इस 3 को इस 2 में multiply करना है और 3 और 2 को multiply करने के clear ठीक चलिए अगला यही तरीका बिल्कुल यहाँ पर भी आपको अपनाना है आप करेंगे 4 इंटू 7 प्लस 2 4 इंटू 7 प्लस 2 बराबर हो जाएगा कितना 4 से 3 29 तीस और 30 हो जाएगा आपके पास यहाँ पर अगला नमबर clear ठीक नर्श फिर से वही हम करेंगे 3 इंटू 30 इंटू 5 प्लस क्या कर देंगे 7 तो यहाँ पर हम करने वाले हैं कितना 5 इंटू 30 प्लस 7 कितना हो जाएगा आंसर तो आप कहेंगे सर 35 एक संतावन 157 तो यहाँ पर आपको मिलेगा कितना 157 बस आपका question solve हो चुका है जैसे मैंने बताया last number आपको numerator में और उसके पहले वाला number denominator में और final answer आप लिख देंगे कितना 157 upon 30 थोड़ा सा technique में बदला हुआ है एक number आपको जो दिया गया था उसको बस आप multiply करेंगे add करेंगे multiply add multiply add बस इतना ही आपको करना है एक question बिल्कुल वैसा ही solve करेंगे आप भी मेरे साथ बिल्कुल try कीजे एक बार और बनाने का एक बार अभ्यास कीजे ठीक अब देखिए अगला question है हमारे पास one plus two plus one upon three plus one by four ठीक है बिल्कुल वही तरीका अपनाना है और उसी तरीके से हमको क्या करना है question बो solve करना है ठीक देखिए हम सबसे पहला अगर हम बात करें तो जैसे मैंने बताया है numerator को पहले और denominator को बात में आपको लिख लेना है तो हम लिखेंगे क्या one और उसके बाद क्या लिख लेंगे four लिख लेंगे ठीक इसके बाद आपको चेक करना है कितने number यहाँ पर दिये गया है तीन, दो, एक और उतने blank आप क्या कर देंगे छोड़ देंगे तीन, दो, एक के लिए हाँ पर blank छोड़ देंगे जो तीन blank आपने छोड़े तो पहले तो होता था 1 इस कारण से कोई number हम multiply नहीं करते थे इस बार आपको क्या मिले गए है यहाँ पर एक 3 दिया गया है उसके बाद 2 है और last number आपके पास क्या है यहाँ पर 1 दिया गया है तो जैसे मैंने बताया उस तरीके को बिल्कुल ध्यान से अपनाईए और उसे solve कीजिए तो पहला इस रहप आपको क्या करना है 3 into 4 plus 1 करना है तो आपको पहला काम क्या करना है 3 into 4 plus 1 करना है कितना मिल जाएगा 3 चुक 12 एक 13 मिल जाएगा तो यहाँ पर पहले इससान में क्या लिख देंगे आप 13 लिख देंगे अगला काम आपको क्या करना है 3 2 into 13 करना है plus 4 कर देना है तो यहाँ पर क्या करेंगे आप 2 into 2 into 13 plus 4 तो यहाँ पर कितना मिल जाएगा आपको तेरा दुनी 26 24 30 यहां पर अगला नमबर आपको मिल जाएगा क्या 30 ठीक लाश्ट आपको काम करना है क्या 30 इंटू 1 प्लस 13 तो यहां कितना मिल जाएगा आपको 1 इंटू 13 प्लस 13 यह हो जाएगा आपके पास 43 तो लाश्ट नमबर आपको मिल गया कितना 43 मिल गया अब आपको final ये line जैसे ये आपकी complete होती है आपको final answer मिल चुका है और final answer जैसे मैंने बताया कि last number आपको अंस में और उसके बाद वाला हर में रहेगा numerator में आपको 43 और denominator में 30 आजाएगा और आपको final answer आपको 43 upon 30 ये हो गया आपका answer clear तो आपने देखा कि आज हमने जिस प्रकार की question solve कि ladder में plus वाले भी sign वाले minus वाले भी और mixed sign वाले भी question आप आसानी से बिल्कुल इस technique से solve कर सकते हैं एक question मैं आपको homework दे रहा हूं बिल्कुल आप इसे try कीजेगा और solve करके इसे comment section में इस question का answer आप जरूर बताएंगे ध्यान से इस question को note कर लेंगे और इस question का answer जितने भी students मेरे साथ जुड़े हुए एक बार इस question को solve करके answer जरूर बताएंगे comment section में ऐसे ही videos अगर आप देखना चाहते हैं तो बिल्कुल हमारे साथ जुड़े रहेंगे ठीक और मिलते हैं next video में नए videos के साथ और नए concept के साथ आपके साथ यहाँ पर मिलेंगे हम धन्यावार